मोमोज़ के नाम से ही हम सभी के मुँह में पानी आने लगता है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ पनीर मोमोज़ की रेसिपी। ये मोमोज़ का एक अलग वेरिएशन है, बहुत ही ज़्यादा यमी होता है और बनाना भी काफ़ी आसान होता है। तो अगर आपको मोमो खाना पसंद है ना तो ये वाले मोमोज़ ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको ये बहुत ही पसंद आएगा। आज के इस वीडियो में मैंने इसे बहुत ही आसान, बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है। इसी के साथ आप किस तरीके से मोमो को आसानी से फिल कर सकते हैं उसके भी तीन चार तरीके शेयर किए हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको ये बहुत ही पसंद आएगा। और हमेशा की तरह अगर आपको आज का वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर ज़रूर करें। तो चलिए फिर बिना देर किए आज के इस बहुत ही यमी रेसिपी को शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें डो रेडी करना होगा। तो यहाँ पर मैंने एक बोल में 300 ग्राम मैदा लिया हुआ है। इसमें मैंने सबसे पहले दो बड़े चम्मच ऑयल ऐड कर दिए हैं और इसी के साथ एक चम्मच नमक ऐड कर दिया है। सबसे पहले इन सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिला देना है। अब हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा करते हुए पानी डालना है और इसका डो बना करके तैयार करना है। मोमोज़ के लिए जो हमारा डो होता है ना, वो बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं होता और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होता। जैसे हम नॉर्मल रोटी के लिए डो बनाते हैं उससे हल्का सा हार्ड डो बना करके तैयार करना है। तो थोड़ा-थोड़ा करते हुए पानी डालते जाए और इसका डो रेडी कर लें। तो यहाँ पे हमारा डो रेडी हो चुका है। जैसा कि मैंने आपको बताया, मैंने इसे हल्का सा हार्ड डो बना करके तैयार किया है। तो अब हम इसे ढक करके साइड कर देते हैं और चलिए फटाफट से अब हम अपनी स्टफिंग बना लेते हैं। स्टफिंग के लिए यहाँ पर मैंने कुछ वेजिटेबल्स लिए हुए हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पत्ता गोभी लिया हुआ है जिसे मैंने बिल्कुल बारीक काट कर तैयार किया है। इसी के साथ यहाँ पर मैंने कुछ और सब्जियाँ भी ली हुई हैं। तो यहाँ पर मैंने एक शिमला मिर्च लिया हुआ है, इसे भी बारीक काटा हुआ है। इसी के साथ एक प्याज है चॉप्ड किया हुआ, लहसुन लिया हुआ है आठ से दस कलियाँ थी जिसे चॉप्ड किया हुआ है, दो इंच अदरक का टुकड़ा है और साथ ही में दो हरी मिर्च है, इन्हें भी मैंने बिल्कुल बारीक चॉप्ड कर लिया है। अब क्योंकि पनीर मोमोज़ है तो ऑफकोर्स पनीर तो होगा ही, तो यहाँ पर मैंने 200 ग्राम पनीर लिया हुआ है। ये घर का पनीर है, आप चाहे तो मार्केट वाला भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक चॉपर लिया और इसमें सारा पनीर थोड़े छोटे टुकड़ों में करते हुए डाल दिया। हमें ना इसे क्रम्बल करना है ताकि ये बहुत ज़्यादा छोटे पीसेस में भी ना रहे, बहुत ज़्यादा बड़े पीसेस में भी ना रहे। तो बस चॉपर में डाल करके और थोड़ा सा ना ये चॉपर घुमा करके और कुछ इस तरीके से क्रम्बल कर लिया है। आप चाहे तो इसे ग्रेट भी कर सकते हो या फिर यही काम आप हाथों की मदद से भी कर सकते हो। बट ध्यान रखिए कि पनीर हमें बिल्कुल बारीक भी नहीं करना, कुछ इस तरीके से होना चाहिए ताकि कुछ पीसेस पनीर के रहे। तो पनीर हमारा रेडी है, इसे निकाल करके साइड कर लेते हैं और चलिए फटाफट से अब हम स्टफिंग को रेडी करते हैं।
स्टफिंग को तैयार करने के लिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई लिया है, जिसमें मैंने दो बड़े चम्मच सरसों का तेल लिया है। आप जो भी तेल खाते हैं वो आप ले सकते हैं। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा, इसमें मैंने सबसे पहले आधी छोटी चम्मच जीरा ऐड कर दिया है। जीरा को हमें हल्का सा क्रैकल होने देना है। इसके बाद इसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च ऐड कर देंगे। इसे हमें एक से दो मिनट के लिए भुनना है ताकि जो अदरक और लहसुन है उनका कच्चापन निकल जाए और ये थोड़ा सा कुक हो जाए। जब अदरक और लहसुन थोड़ा सा पक जाएँगे ना, इस टाइम पर हमें इसमें प्याज डाल देना है और प्याज को भी हमें थोड़ी देर के लिए ही पकाना है, बहुत ज़्यादा हमें इसे ब्राउन नहीं करना है, बस थोड़ी देर के लिए पकाएँगे। फ्रेंड्स, अगर आप प्याज नहीं खाते हैं ना तो आप प्याज स्किप कर सकते हो, बिना प्याज के भी आप ये मोमोज़ बनाकर तैयार कर सकते हो। तो प्याज को भी मैंने यहाँ पे थोड़ी देर के लिए पकाया और इसके बाद अब हमें इसमें सारी सब्जियाँ ऐड कर देनी है। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले पत्ता गोभी ऐड कर दिया, इसी के साथ शिमला मिर्च ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, आपके पास अगर कोई और भी सब्जियाँ अवेलेबल हैं तो वो आप ऐड कर सकते हो। वैसे यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ, यहाँ पर ये पनीर मोमोज़ है बट हमने इसमें सब्जियाँ इसलिए ऐड की हैं क्योंकि एक तो ये मोमो को काफ़ी अच्छी बाइंडिंग देगा और दूसरा कि ये काफ़ी अच्छा टेस्ट भी देता है। अगर आप सिर्फ पनीर से बनाओगे ना तो वो उतना ज़्यादा यमी नहीं बनता है, बट अगर आप उसमें कुछ सब्जियाँ ऐड कर दोगे ना तो वो और भी ज़्यादा बढ़िया बनता है। इसी के साथ ना यहाँ पर मेरे पास फ्रेंच बीन्स भी थे जो मैं आपको पहले दिखाना भूल गई, तो यहाँ पे मैंने वो ऐड कर दिया है। सारी सब्जियों को बस अच्छे तरीके से मिला देंगे और इसे पाँच मिनट के लिए पकाना है, बहुत ज़्यादा हमें सब्जियों को कुक नहीं करना है। तो यहाँ पर मैंने सब्जियों को ढक करके और बस चार से पाँच मिनट के लिए ही पकाया है। फ्लेम मैंने यहाँ पे लो रखा हुआ था क्योंकि सब्जियों को हमें ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं करना है। तो अब इस टाइम पर हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड की है। तीखा आप अपने अनुसार कर सकते हो, ज़्यादा या कम जैसा पसंद है। इसी के साथ जो हमारा पनीर है उसे भी इसमें डाल देंगे। अब हमें इसे बिल्कुल भी एक्स्ट्रा नहीं पकाना है, बस हमें सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिला देना है और एक से दो मिनट के लिए पकाना है। इसके बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो जैसा कि मैंने कहा कि हमें इसे एक्स्ट्रा नहीं पकाना क्योंकि हमने सब्जियों को पहले भी पकाया हुआ है, तो अब इसे ज़्यादा पकाएंगे ना तो वो ओवर कुक हो जाएंगी। तो बस मैंने एक से दो मिनट के लिए इसे अच्छे तरीके से मिक्स करके पकाया और अब ये बिल्कुल रेडी है। गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे निकाल लेंगे और इसे हमें हल्का सा ठंडा कर लेना है। स्टफिंग को निकाल करके मैंने इसे अच्छे तरीके से ठंडा कर लिया है। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दें। ध्यान रखिए कि हमने डो में भी नमक ऐड किया है। फ्रेंड्स, नमक हमें बाद में इसलिए ऐड करना है ना क्योंकि अगर मिश्रण गर्म रहेगा उस वक्त अगर आप नमक ऐड करोगे तो वो पानी रिलीज़ करेगा, जिससे हमारा जो स्टफिंग बनेगा वो गीला हो जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखिए कि पहले इसे अच्छे तरीके से ठंडा कर ले, इसके बाद ही आप इसमें नमक ऐड करें। नमक ऐड करके और इसे बस बढ़िया तरीके से मिला देना है और ये हमारी मोमो की बहुत ही यमी वाली स्टफिंग बन करके तैयार हो चुकी है। तो सारी चीज़ें रेडी हैं, स्टफिंग रेडी है, जो हमारा डो है वो भी बिल्कुल परफेक्ट रेडी हो चुका है।
चलिए हम फटाफट से मोमोज़ बनाते हैं। तो सबसे पहले डो को हल्का सा मसल करके इसे हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे। अब हमें इनके छोटे छोटे बॉल्स बनाने हैं। तो बहुत ज़्यादा बड़े बॉल्स नहीं बनाने, जैसे हम नॉर्मल पूरी के लिए बॉल्स बनाते हैं ना, उस तरीके से बॉल्स बना लेंगे। तो अभी मुझे जितने मोमोज़ बनाने हैं उस अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे बॉल्स बना ली हैं। यहाँ पे मैंने ये पहला बॉल लिया, इसे हाथों में रोल करेंगे और इसे सूखे मैदे में कोट करेंगे। अब हमें सबसे पहले इसे बेलना है। बेलने वक्त भी आपको ख़ास बात का ध्यान रखना है, ऐसा नहीं कि कहीं ज़्यादा प्रेशर लगा रहे हैं, कहीं कम प्रेशर लगा रहे हैं। इक्वली हमें इसे बेल करके तैयार करना है, हर जगह से इक्वल होना चाहिए। हमें इसे बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है, हल्का सा पतला बेल करके तैयार करें। तो यहाँ पे ये देखिए कुछ इस तरीके की थिकनेस रहेगी, बहुत ज़्यादा हमें मोटा नहीं रखना, हल्का सा पतला ही रखना है। तो ये पहला हमारा रेडी है। इसी तरीके से हम कुछ और बेल करके तैयार कर लेते हैं। चलिए अब फटाफट से हम अपनी मोमोज़ की फिलिंग करते हैं। तो सबसे पहले अभी जो हमने पूरी बेला उसमें हमें सबसे पहले मोमोज़ की जो स्टफिंग हमने बनाई है उसे डालना है। बहुत ज़्यादा भी फिल ना करें। अब हमें क्या करना है कि जो हमारी आटे की लेयर है ना, उसके साइड्स में हमें पानी लगाना है। पानी लगाने से क्या होता है ना कि ये अच्छे तरीके से बंद होता है। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि कॉर्नर से स्टार्ट करेंगे और अब हमें इनके प्लेट्स बनाने हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है, आप एक साइड प्लेट्स बनाते जाए और जो दूसरी तरफ का जो आटा रहेगा ना, जो डो रहेगा, उसमें हमें उसे मिलाते जाना है। एक साइड से प्लेट्स बनाते जाए और दूसरे साइड में इसे मिलाते जाए। एक साइड से प्लेट्स बनाते जाए और दूसरी तरफ उसे इस तरीके से अटैच करते जाए। जो लास्ट में बचेगा ना उसे बस अच्छे तरीके से मोड़ दे। काफ़ी आसानी से हो जाता है फ्रेंड्स। आप तीन से चार बनाएंगे ना तो आपके मोमोज़ बिल्कुल परफेक्ट बनने तैयार हो जाएंगे। ये देखिए लास्ट में इसे अच्छे तरीके से दबा दें, जो इसे अच्छे तरीके से बंद भी कर देगा और ऊपर की जो लेयर है वो काफ़ी पतली भी हो जाएगी। ये देखिए काफ़ी आसानी से ये हमारा पहला मोमो बनकर तैयार हो चुका है। मैं आपको और भी आसान तरीके बताती हूँ जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो यहाँ पर एक और पूरी में स्टफिंग डाला, साइड्स में पानी लगाया। ये काम आपको हर बार करना है फ्रेंड्स, ये मोमोज़ को अच्छे तरीके से बंद करेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले जो साइड वाले लेयर्स हैं ना उन्हें पहले अटैच करें और फिर जो बाकी के दो साइड्स हैं ये देखिए कुछ इस तरीके से इन्हें भी अटैच कर दे। ये देखिए ये काफ़ी आसानी से हो जाता है। और अब बस क्या करें कि जो अभी हमने अटैच किए हैं ना उन्हें बस आपस में अच्छे तरीके से जोड़ दे कुछ इस तरीके से। ये देखिए काफ़ी आसान तरीका है ये वाला। अगर आप फर्स्ट टाइम भी बना रहे हैं ना तो आप ये इस तरीके से मोमोज़ को फिल कर सकते हो, बहुत ही आसानी से हो जाता है। दिखने में भी ये काफ़ी अच्छा लग रहा है और बनाना तो बहुत ही आसान है। तो ये देखिए ये एक और तरीका हो गया मोमो को फिल करने का। चलिए कुछ और तरीके शेयर करती हूँ। तो दोबारा से एक पूरी लिया, इसमें स्टफिंग डाला। स्टफिंग डालने के बाद ख़ास बात का ध्यान रखें, उतनी ही स्टफिंग डालें जिसमें ये आसानी से बंद हो सके। कई बार क्या होता है ना कि ज़्यादा भी अगर स्टफिंग डाल देते हैं तो उसे बंद करने में काफ़ी दिक्कत आती है।
तो स्टफिंग डाल देने के बाद साइड्स में पानी लगा दिया और अब ये देखिए, मैंने जो आपको पहला तरीका बताया ना, इसमें भी हमें बिल्कुल उसी तरीके से प्लेट्स बनानी है। बस फ़र्क इतना है कि उसमें हम सारे प्लेट्स को जॉइंट नहीं कर रहे थे आपस में और यहाँ पर हमें सारे प्लेट्स को आपस में जॉइंट करना है। दोनों हाथों का इस्तेमाल करें, एक हाथों की मदद से स्टफिंग को अंदर डालते जाए ताकि ये बाहर ना आए और एक हाथ की मदद से सारे प्लेट्स को बना करके और लास्ट में इसे ये देखें कुछ इस तरीके से अच्छे तरीके से मोड़ करके घुमा दे और अच्छे तरीके से दबा दे। काफ़ी बढ़िया तरीके से बंद हो जाता है। तो ये कुछ तरीके हैं जिससे आप मोमोज़ को काफ़ी आसानी से फिल करके रेडी कर सकते हैं। फिलिंग कर लेने के बाद चलिए अब हम इसे पकाने की ओर बढ़ते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक पतीले में पानी गर्म होने के लिए रखा हुआ है। आप चाहें तो प्रॉपर बर्तन यूज़ कर सकते हैं जो मोमो को स्टीम करने वाले आते हैं, वरना कुछ इस तरीके के बर्तन ले लें जिसमें इस तरीके से छेद होते हैं और उसे आप किसी ऐसे बर्तन के ऊपर रख दिए जिसमें वो आसानी से फिट हो जाए। तो पानी अब बढ़िया तरीके से गर्म हो चुका है तो इसके ऊपर मैंने ये बर्तन रख दिया। अब हमें इसमें एक एक करके मोमोज़ को डालने हैं। तो ध्यान रखिए कि एक बार में ढेर सारे मोमोज़ ना डालें, जितने एक बार में आसानी से पक सके उतने ही मोमोज़ आप इसमें रखें। मोमोज़ को डाल देने के बाद अब इसके ऊपर एक ढक्कन लगा देंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर आराम से पकने देंगे। 12 से 15 मिनट में ये हमारे मोमोज़ बन करके बिल्कुल तैयार हो जाएँगे। तकरीबन 15 मिनट तक पका लेने के बाद अब जो हमारे मोमोज़ हैं वो बन करके बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। इसे ओवर कुक भी बिल्कुल ना करें, वरना क्या होता है कि मोमोज़ हार्ड हो जाते हैं और फिर वो अच्छे नहीं लगते खाने में। तो आप फटाफट से मोमोज़ को निकाल लेंगे। मैं इसे हाथों से ही निकाल रही हूँ, बट आप बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना, आप इसे किसी क्लिप या फिर चिमटे की मदद से निकाल लें। चलिए फटाफट से अब अपनी मोमो की प्लेटिंग करते हैं। तो इसे मैंने सर्व किया है तीखी वाली लाल चटनी और साथ में वाइट सॉस के साथ, क्योंकि मोमो इनके बिना अधूरी है। वैसे इन चटनी की रेसिपी पहले से ही मेरे चैनल पर अपलोडेड है, तो अगर आपने नहीं देखी है तो आप उसे देख सकते हो। और ये हमारी बहुत ही यमी पनीर मोमो बन करके तैयार हो चुकी है, बहुत ही यमी होती है। अगर आपने अभी तक ट्राई नहीं की है तो आप एक बार ट्राई करिए, यकीन मानिए आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। इसमें पनीर के साथ जो सब्जियों का टेस्ट आता है ना, वो बहुत ही डिफरेंट होता है, बहुत ही यमी होता है। इसे मैंने स्ट्रीट स्टाइल भी सर्व किया है और अब मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए काफ़ी आसानी से टूट रहा है और ये देखो लग रहा है ना बहुत ही यमी। तो अगर आपको भी मोमोज़ खाना पसंद है तो किस बात का इंतज़ार कर रहे हो, फटाफट से ये वाली रेसिपी ट्राई करो, आपको ये बहुत ही पसंद आएगा। और हाँ, आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और हाँ, आपके अगर कोई फ्रेंड है जिन्हें मोमो खाना पसंद है तो उनके साथ भी इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ये हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन देता है। तो मिलती हूँ आपसे किसी दूसरे वीडियो में किसी ऐसी ही दूसरी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप खाते पीते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। मिलती हूँ आपसे किसी दूसरे वीडियो में। Thank you so much for watching this video.